हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? तो आशा है आप सब अच्छे से होंगे। तो देखिए, गार्डन में विंटर के काफ़ी सारे फूल खिले हैं, बहुत अच्छे अच्छे। देखिए पेंजी का ये फ्लावर, ये वाइट रोज़ बहुत ही प्यारे लग रहे हैं फ्रेंड्स। ये देखिए ये देखिए पिंक रोज़ काफ़ी खिला है, इसमें बहुत सारी कलियाँ और बहुत सारे फूल लगे हुए हैं। तो आइए चलते हैं, कम धूप में चलने वाले कुछ फूलों के प्लांट के नाम हम बताएँगे, जो कि आपकी बालकनी, गार्डन कहीं भी जहाँ कम धूप आती है वहाँ पर आराम से चलेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहला नाम है क्लैंचो का, जो एक बार खिल जाता है तो महीनों लगा रहता है इसका फ्लावर। तो ये बहुत ही कम धूप में, एक घंटे की धूप अगर आपकी बालकनी में आती है या फिर जहाँ भी आप पौधे रखे हुए हैं टेरेस पे कम धूप आती है तो इसको आराम से लगा सकते हैं। अभी भी लाएँगे, खिले हुए फूल अगर रहेंगे तब भी लगे रहेंगे। और दूसरा नाम है, ये देखिए, ये सिरेनियम का प्लांट आप ला सकते हैं। फरवरी मंथ में तीस चालीस रुपये में आपको नर्सरी में मिल जाएगा। फ्लावरिंग की बात करें तो ये लगातार एक बार खिल जाता है इसका फूल तो लगातार बना रहता है। बहुत ही प्यारा प्लांट है फ्रेंड्स। और ये तीसरा नाम ये डेंथस का है, जो अभी भी ये प्लांट लाएँगे तो बहुत ही कम धूप में बहुत अच्छे से खिलेंगे। कई रंगों कई वेराइटियों में आते हैं, सिंगल पेटल डबल पेटल। तो आपका कम धूप में एक घंटे की धूप भी आती है तो ये काफ़ी बराबर खिले रहते हैं। गर्मियों में अगर बच गए तो ये बराबर साल भर खिलते रहते हैं। और चौथा नाम ये कैलेंडुला का है, ये बहुत अच्छे से खिलता है। ये एक बार आप नर्सरी से लाएँगे, अभी भी ला सकते हैं, लाएँगे तो इसमें भर भर के फ्लावर आते हैं। जहाँ भी आपके यहाँ एक घंटे की धूप आती है इसको आराम से रख सकते हैं और बहुत दिन तक इसके फ्लावर बने रहते हैं फ्रेंड्स। और पांचवा नाम है कोलियस का। कोलियस भी बिल्कुल फूलों की तरह एकदम खिले रहते हैं, इसकी पत्तियाँ इतनी खूबसूरत होती हैं। ये भी बहुत कम धूप में और बराबर साल भर तक आपके गार्डन में रह सकता है। अगर आप कहीं भी इसको एक घंटे की धूप जहाँ आती है वहाँ रख देंगे। ये खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट है जो कि आपके फूलों की कमी को पूरा कर देगा फ्रेंड्स। तो इसको भी आप ज़रूर लगा सकते हैं अभी, और जहाँ पे भी कम धूप आती है वहाँ रख सकते हैं फ्रेंड्स। तो छठा प्लांट है पॉइंटसेटिया का प्लांट। ये भी बहुत ही अच्छा होता है। इसकी पत्तियाँ इतनी कलरफुल होती हैं कि फूलों की कमी को भी पूरा कर देती हैं। बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। और सातवां नाम है विनका का। ये भी अभी भी आप लाएंगे तो कम धूप में बहुत आराम से ये चलते हैं। विनका, हाइब्रिड विनका की बात कर रहे हैं हम। और देसी वाली विनका तो धूप उसको चाहिए, पर ये हाइब्रिड वाली विनका बहुत आराम से एक दो घंटे की धूप में चल जाती है।
तो इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें फ्रेंड्स, क्योंकि ये कम धूप में, एक दो घंटे की धूप में बहुत आराम से साल भर चलती है। और गुलदाउदी भी अगर आप अभी आप लाते हैं नर्सरी से, अगर एक बार प्लांट खिला हुआ है तो कम धूप में इसके फूल करीब एक डेढ़ महीने तक बने रहेंगे। तो फ्रेंड, इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा प्लांट होता है। और ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत प्लांट, इसको भी आप अपने गार्डन में एक दो घंटे के जहाँ भी धूप आती वहाँ ऐड कर सकते हैं। और और नौवां नाम आपका जरेनियम का है, ये भी बहुत कम धूप में आपके यहाँ गार्डन में बना रहेगा, तो इसको भी लाएं। ये बहुत अच्छे से भर भर के इसमें फ्लावर आते हैं, बहुत कम धूप में चल सकता है प्लांट फ्रेंड, बहुत अच्छा प्लांट होता है। दसवां प्लांट है ब्लीडिंग हार्ट का, ये भी कम धूप में बहुत ही आराम से खिलता है, बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी? तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।